नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से आरोमल, शोल्डर और जो कंधे गिरते हैं उनके बारे में। तो देखिए, जो भी नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब देखिए, जैसे आपने एक मीटर कपड़ा लिया है या अस्सी सेंटीमीटर, तो आरोमल को आप ध्यान में रख के कटिंग कीजिए। कपड़े को देखिए लंबाई में भी काट सकते हैं हम और चौड़ाई में भी काट सकते हैं। जैसा कपड़ा है उसको देख के ही काटना है कि हमारा ब्लाउज निकल आए। अगर हम लंबाई में काटेंगे तो हमारा ब्लाउज नहीं निकल रहा है। अगर हमारा ब्लाउज नहीं निकलेगा तो फिर फ़ायदा ही क्या है एक मीटर कपड़ा लेने से। तो हमें कपड़े को देखते हुए कटिंग करनी है, आगे पीछे के पल्लर भी निकल जाए और हमारा ब्लाउज भी बन जाए। तो देखिए, जैसे हम हमेशा आगे और पीछे के दोनों पल्लर बराबर लेते हैं, तो आप भी आगे और पीछे के दोनों पल्लर बराबर लीजिए। फिर बात करते हैं हम शोल्डर की। तो देखिए, शोल्डर का क्या है कि सबसे पहले जैसे हम अपनी लंबाई लेते हैं तो यहाँ पे जो कपड़ा है तुरपाई के लिए वो हमें अलग से लेना है। तो जैसे शिकायतें आती हैं कि हमारा ब्लाउज ऊंचा हो गया है, और जैसे कुछ लोग हैं वो गलत कटिंग कर लेते हैं कि उनका जो आगे और पीछे का पल्लर है वो कट जाता है। तो देखिए, कटिंग करते समय आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जब हम गले की कटिंग करेंगे तो बंद वाली साइड होनी चाहिए। बंद वाली साइड से क्या है कि ये हमारा बीच में आएगा और जो खुली वाली साइड है वहाँ पे हमारे आरोमल आने चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे तुरपाई वाला ब्लाउज है तो डेढ़ इंच लेंगे, एक इंच हमारा सिलाई में जाएगा और आधा इंच ऊपर जाएगा शोल्डर पे। अब हम जितनी भी लंबाई रखना चाहते हैं, जैसे तेरह इंच की लंबाई भी होती है, चौदह इंच की लंबाई भी होती है, कुछ लोग तो पंद्रह इंच की लंबाई पहनते हैं, तो वो कस्टमर के ऊपर है कि वो कितनी लंबाई रखना चाहता है। तो जैसे हम यहाँ पे चौदह इंच की लंबाई रख रहे हैं तो ये हमने चौदह इंच की लंबाई ले ली। तो अब हम देखिए शोल्डर की बात करें तो जैसे आप दूसरे के ब्लाउज सिलते हैं तो आपको एक बात ध्यान रखना है कि वो गला कैसा बनवाना चाहते हैं। अगर वो डीप गला बनवाएंगे तो यहाँ पे हमारी चेस्ट है चालीस, चालीस इंच की चेस्ट है, तो गुंजाइश अलग से लेंगे हम। तो हम यहाँ पे जैसे डीप गला बनाएंगे तो इसके शोल्डर हम लेंगे पाँच इंच, पाँच इंच के शोल्डर लेंगे। तो इससे क्या है, कंधा भी नहीं गिरेंगे और डीप गला बन जाएगा। कितना भी आप डीप बना सकते हैं। यहाँ पे आप दस इंच की लंबाई रख सकते हैं, ग्यारह इंच की लंबाई। मेन चीज़ है शोल्डर। तो जब शोल्डर पे हम ध्यान देंगे जब भी हमारा ब्लाउज अच्छे से बनेगा। अगर वो गला रख रहा है, जैसे कस्टमर ने कहा है हमारा गला आठ इंच का रखिए, तो आपको शोल्डर फिर कितने लेने हैं, छः इंच के, छः इंच के शोल्डर लेने हैं। चालीस चेस्ट है। और आरुमल आपको ज़्यादा नहीं लेनी है क्योंकि आरुमल सूट में ज़्यादा लिए जाते हैं, ब्लाउज में ज़्यादा नहीं लिए जाते हैं। छः इंच के आरुमल लेंगे। और यहाँ पे देखिए जो झोल आती है पीछे की साइड, वो क्या है कि आप लोग ना इस तरीके से कटिंग करते हैं, इस तरीके से कटिंग करते हैं तो यहाँ पे झोल आ जाती है पीछे की साइड। क्योंकि मैंने देखा है कि कुछ लोग बोलते हैं कि पीछे की साइड झोल आ रही है, आगे की साइड झोल आ रही है, तो आपको इस तरीके से आरुमल की कटिंग नहीं करनी है। आपने यहाँ पे चौखुटा निशान लगा लिया, इसके बाद आपको आधा इंच की दूरी रख के इस तरीके से कटिंग करनी है।
तो इससे क्या है, पीछे की साइड झोल नहीं आएगी, आगे की साइड भी झोल नहीं आएगी। आगे की जब हम कटिंग करते हैं तो आप लोग ध्यान दीजिए, जब मैं यहाँ पे आधा इंच की कटिंग इस तरीके से करवाती हूँ आरूमल की, क्योंकि आगे की साइड झोल आती है तो यहाँ पे आधा इंच की अगर कटिंग हो जाएगी तो झोल नहीं आएगी। मेन चीज यही है। और शोल्डर पे भी आप ध्यान दीजिए तो 40 चेस्ट का जब आप नाप लेके ब्लाउज बनाएंगे तो इस तरीके से ही बनाएंगे। अब देखिए 38 चेस्ट की बात करें तो 38 चेस्ट में भी थोड़ा बहुत आपको कम ज्यादा करना है। जैसे हमने यहाँ पे डीप गला बना रहे हैं तो यहाँ पे हमने 5 इंच के शोल्डर लिए, तो 38 इंच पे आप पौने पाँच इंच के ले लीजिए, थोड़ा सा ही कम करना है। ये जो डंडियाँ हैं यहाँ पे देखिए डंडे बने हुए हैं आधा इंच के, एक इंच के, तो इसमें से हमें थोड़ा सा कम करना है, ज्यादा नहीं। अब अब मैं जैसे आपसे बोल दूं पौने पाँच इंच, तो पौने पाँच इंच कम कर लीजिए, क्योंकि 40 चेस्ट के लिए हमने 5 इंच लिए तो 38 चेस्ट के लिए हमें पौने पाँच इंच लेने हैं। कितना भी आप बड़ा गला बनाना चाहें, डीप गला, आप पौने पाँच इंच लीजिए, अड़तीस और छत्तीस। और चालीस चेस्ट के बनाएंगे तो हम यहाँ पे पाँच इंच के शोल्डर लेंगे, क्योंकि जब हम डीप गला बनाते हैं तो हम शोल्डर पे बहुत ध्यान देते हैं। और गले की चौड़ाई हमें ज़्यादा नहीं लेनी है, चाहे कितना भी डीप गला बनाएंगे लेकिन हम गले की चौड़ाई दो या ढाई इंच इतना ही लेंगे। जहाँ तक हो वहाँ तक आप दो इंच ही लीजिए और नीचे की साइड आप चौड़ाई बढ़ा लीजिए, यहाँ पे आप तीन इंच ले सकते हैं। इसको ऐसे चौकुटा बना लिया ऐसे, और देखिए यहाँ पे तीन इंच है, अब यहाँ पे हमने इसको जोड़ दिया। अब इसको ही देखिए आप इस तरीके से गोलाई में कटिंग कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा गोलाई रखना चाहते हैं तो इस तरीके से, लेकिन फिर आपको इसमें डोरी भी लगानी पड़ेगी। अगर आप पहले कस्टमर को पहना के देखिए कि यहाँ पे पहन के देखिए कि ये गला सही है कि नहीं, इस तरीके से चौड़ाई बढ़ा सकते हैं और यहाँ पे आपका कंधा गिरेगा नहीं। तो अड़तीस, छत्तीस और चालीस, ये तीन मैंने आपको बता दिए शोल्डर के बारे में, आरुमल के बारे में। आरुमल आपको थोड़े से कम ज्यादा करने हैं। चालीस चेस्ट है तो छह इंच के आरुमल, अड़तीस चेस्ट है तो भी छह इंच के, छत्तीस चेस्ट है तो भी छह इंच के आरुमल ले सकते हैं। अब देखिए बत्तीस, चौंतीस और तीस इंच, इसके लिए आपको शोल्डर लेने हैं, वो लेने हैं पौने पाँच इंच, क्योंकि बत्तीस चेस्ट है तो पौने पाँच इंच काफी है, और चौंतीस चेस्ट है उसके लिए भी पौने पाँच इंच, क्योंकि थोड़ा सा ही हमें कम ज्यादा करना है। मेन चीज क्या है, चालीस चेस्ट, चालीस चेस्ट हैवी होती है, उसके शोल्डर लेने में हमें थोड़ी दिक्कत आती है कि हम इसके शोल्डर कितने कम करें। तो आप पाँच इंच के लेंगे तो बराबर डीप गला बनाएंगे तो बराबर आ जाएगा, और अगर आप नॉर्मल गला बनाएंगे तो छह इंच के रखेंगे। तो बत्तीस चेस्ट के लिए आप पौने पाँच इंच लीजिए। अगर हाँ ज्यादा, जैसे कुछ लोग एक हुक्का बनाते हैं बत्तीस चेस्ट वाले जो पीछे की साइड है, वो आप दो इंच की पट्टी रखते हैं, तो उसके लिए आपको साढ़े चार इंच के शोल्डर लेने हैं, क्योंकि शोल्डर से बहुत फर्क पड़ता है ब्लाउज में। अगर हमारे शोल्डर सही से कट जाएंगे ब्लाउज भी एकदम फिट आएगा। तो जो कंधे गिरते हैं वो इसी कारण से गिरते हैं कि शोल्डर आप लोग सही नहीं लेते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर कुछ आपके समझ में नहीं आया तो प्लीज आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि हमारे ये समझ में नहीं आया है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जैसे मैंने आपको बोला जो नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।